14 तरिक को सबा 3 बजे पुलवामा में CRPF के जवानों पर चोरी से हमला किया गया जिसमें हमारे 42 जवान शहीद हुए पूरा देश जवानों की शहादत का बदला भी चाहता है भारा सरकार ने अलगाववादी नेताओं की सिक्योरिटी हटा दी और पाकिस्तान पर 200% निर्याट टैक्स भी लगा दिया है कई बार अमूमन ऐसा देखा गया ऐसे हम लोगे बाद हम क्रिकेट खेलना बंद कर देते हैं बॉलिवूड में एंट्रिस बंद करा देते हैं पर क्या ये पर्मेरेंट सॉलूशन है क्या इससे आतंग बाद जड़ से खत्म हो जाएगा हमारे साथ या कुछ लोग मौजूद है उनसे हम बात करते हैं कि उनका क्या कहना है क्या होनी चाहिए रणनीती आगे की भारत की आरुन दुवेदी नाम है मेरा यहीं लखनव से हूँ हम यह चाहते हैं कि बार बार का जंजट खतम करके एक बार में पाकिस्तान को मुखतोड जवाब देना चाहिए तुरंट ऐसा अटैक करें कि इसको निस्तो नाबूत कर दे पहले भी वो भारत में था और खतम करके भारत में ले ले और मंदिर जो अपने देश में मंदिर का मुद्दा है या एलेक्सन है मंदिर मस्जिद यहां का सब समाथ करके बाद में करें लेकिन पहले यह करना चाहिए पाकिस्तान को खतम कर दे अपना देश सुरच्छे तो इसके बाद और काम होते रहेंगे मैं जाता हूँ सबसे पहले अपना कसमेर साफ कर लिया जाए वहाँ जो भी पत्थरबाज है उनको सीधे मार दिया जाए कोई मुकदमा नहीं कोई केस नहीं डारेक्ट उनको मार दिया जाए ये हमला पहली बार तो नहीं हुआ है अपने बारती रचों खोया है आप उन माताओं से पूछिए जुन ने अपने लाल को खोया है ठीक, उनकी क्या रहा है इस मामले में, मैं तो एक वैपारी हूँ, मैं एक इंसान हूँ, लेकिन जहां तक बात आती है आतंगवादियों किलाब, तो पूरा भारत देश, जितनी राजिंदिक पार्टियां, वो सब एक जूटो कर, सिर्फ आतंगवादियों किलाब मुझे चल ये सब होगा, फिर 6 महीने साल भर बाद, पॉलिटीशन को मेटिंग होगी, और फिर से उनको लागू कर दिया जाएगा, फिर फॉर्मल तरीके से आना जाना, सब चालू हो जाएगा, ये नोटंकियां अब सरकार को बंद कर देनी चाहिए, और सभी विपक्षियों को एक सेना के साथ आकर उनका मनोबल बढ़ाते हुए, पाकिस्तान को उसी की भासा में मूँ तोड़ जवाब देना चाहिए, क्योंकि जो कहा गया है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानने वाले, तो अब उनको लातों की जरूरत है, और भारत की सेना इतनी मजबूत लाते एक्षन भले ही रोग दो, कोई काम ना करे सरकार, सबसे पहले हमें बदला चाहिए, यही है सिर्फ जनता की एक आवाज में बांग, लखनावसी योगेश मिश्रा, ETV